अल्याब अल्याओं आज एक्सरसाईज नमबर फ्यर्म वक्रेंगे और ऑफ्यिक्तर देटोबेजा इस एक्सरसाईज के जितने भी कोष्टन ए Wakade और यह आपको पता है कि वन पाउता है वो एक नमबर का सवाल आ गया, दो नमबर का MCUs, तीन नमबर का MCUs, चटो नमबर 4 से जो MCUs बनेंगे, और अगर इस वीडियो को समझना है, और इस एक्सराइज को समझना है, तो प्रिविएस वीडियो आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है? तो प्रिविएस वीडियो में मैंने ड separate, पहला question है, चार question है, तो मैंने, जो main-main questions थे, वो मैंने लिख दी है, ज्यादा questions नहीं लिखे, आप practice के लिए कर सकते हैं, या अगर ये समझा आगे, तो आप दूसरे questions भी कर सकते हैं, ठीक है? तो पहला question है, separate, polynomial, rational and irrational expression, तीन types की expression थी, polynomial, rational, और irrational expression, अब polynomial मैंने समझाया था कि poly का मतलब होता है कही, many, और nominal का मतलब होता है terms, polynomial यानि कि बहुत सारी terms, ऐसी expression जिसमें एक से ज्यादा, दो, तीन, चार, यानि कि इतनी terms हों तो उसे polynomial कहते हैं, ठीक है जी? तो यहाँ हम start में देखते हैं, तो पहला question है, 3x minus 1 upon 3, अब ये 1 upon 3 आप कहेंगे, सर ये rational, ratio की form में आई है, यानि कि divide ी form में नहीं, लेकिन इसके साथ ये variable नहीं, इस term के साथ variable नहीं लिखा हुआ, अगर variable लिखा होता है, तो ये rational होती, नै कि यह यहाँ पर variable नहीं है, तो इसका मतलब एक term और दूसरी term, दो terms है, तो इसका मतलब ये कौन सी term हो गई है, कौन सी expression होगी ह ठीक है जी अब second question है second question में भी same as it is तीन terms दीविए दिर्म्यान में plus और minus है एक दो तीन और इसमें simply आपको terms दीविए ना rational है ना irrational है और simply आप लिख सकते हैं polynomial अब question number 3 पे देखें 4 upon x है x variable है और 4 कोई number है number से variable divide हो रहा है divide की form में मैंने कहा अगर divide होता है तो इसका मतलब ratio है rational है ठीक है जी तो उसे rational expression कहते हैं तो हम simply लिखेंगे rational expression यहाँ पर आगे आप expressions लिखेंगे ठीक है जी तो rational expression अब question number 4 पार्ट 4 है अब पार्ट 4 में देखें एक किसम का radical आ चुका है radical कहा है कि one cube root हो चुका है cube root का मतलब होता है radical अब मैंने कहा था कि ऐसा कोई भी number जिस पर radical लग जाए उसे irrational number कहते हैं ठीक है जी जैसे 2 है तो उस पर radical लग गया तो simply कोई value आएगी fraction में value आएगी और उसे कहेंगे जब fraction में value आएगी तो उसे कहेंगे कि यह irrational number है divide किये बगएर आप radical apply कर रहे हैं तो यहाँ पर हमने radical apply किया हुए किसी भी 2 terms में x-y की power 2 और उस पर radical लगा हुए तो इसका मतलब यह जो ना answer इसका कुछ fraction में आएगा तो हम लिखेंगे irrational expression ठीक है जी यह था पहला question ठीक है जी अब question number 2 में देखें separate polynomials and non-polynomial polynomial बताना है non-polynomial बताना है polynomial कौन से है non-polynomial कौन से है और उसके साथ साथ आपने बताना है कि also write the number of variable यानि कि जो आपको expression दी गई है उसमें number of variables कितने इस्तमाल हो रहे हैं अब variable का मतलब मैंने आपको समझाया हूँ है तो देखें पहला question देखें अब इसमें 3-x numerator है और x divided हो रहे है यानि मैंने कहा variable divided हो रहे है जब variable divided होता है तो कौन से expression होती है rational expression होती है यानि कि यह polynomial नहीं है तो हम simply लिखेंगे non-polynomial non-polynomial और साथ-साथ हमने ये भी बताना है कि यहाँ पर इस variable कितने इस्तमाल हो रहे है देखें इस term में variable देखें कितने इस्तमाल हो रहे है simply x इस्तमाल हो रहे है x यूज हो रहे है तो हम simply लिखेंगे one variable कोमा डालके आगे variable का counting बता देनी है कितने number इतने variable इस्तमाल हो रहे है अब अगले question है इसमें देखें एक term है दूसरी term है तीसरी term है दरम्यान में minus plus है ना कोई divide की form में ना कोई radical apply हो रहे है तो इसका मतलब simply तीन terms आपने plus minus की इसाब से collect की हूँए तो इसका मतलब है polynomial polynomial ही है जी अब last जो time है उसमें देखें तो अच्छा इसका number of variable बताएं simply आपने number of variable देखना है तो यहाँ पर variable देखें एक ही variable इस्तमाल हो रहे है x है तो एक type का variable है तो आपने simply लिखा 1 अगर दो type के होते हैं तो आपने लिखना है 2 अब last वाला जो question है इसमें देखें 3 upon 4 divided की form में नहीं है यह तो आप मैंने आपको coefficient का मतलब बताया था coefficient का मतलब यह होता है कि quality variable है उसके साथ जो number multiply हो रहा हो ना जैसे मेरी जो जैसे किसी भाई की age मैंने मिसाल दी थी कि भाई की age का मेरी age के साथ comparison करें जैसे भाई की age x है तो मेरी age 3x होगी तो यह 3 multiply हो रहा है इसके साथ तो coefficient है coefficient का मतलब होता है कि variable के साथ लिखा हुआ है इसका मतलब यह divide rational की form में नहीं है यह simple simple constant number है जो कि इसके साथ multiply हो रहा है तो यह single term है तो इसे कहें के polynomial अगर यहाँ पर कोई variable आ जाता है x के साथ तो variable आ जाता है या उपर simply y आ जाता है कोई भी variable आ जाता है तो इसे rational expression कहते है ठीक है जी तो यह simple एक term है तो हम लिखेंगे polynomial अब दिए इसमें तीन किसम के variable इस्तमाल हो रहे है कौन कौन से एक x है, एक y है, एक z है तो कितने टीक किसम के variable इस्तमाल हो रहे है हम simply लिखेंगे कॉमा 3 variable आपने इस expression में इस्तमाल किये ठीक है जी तो question number 2 यह था question number 3 में जाके find the types of polynomial with respect to their terms जब मैं polynomials मेंने समझाये थे तो polynomials में में यह बताया था कि इसकी भी तीन types है अगर single term वाली polynomial है तो उसे mononomial कहेंगे और 2 terms वाली polynomial है उसे binomial कहेंगे और 3 terms वाली polynomial को कहेंगे trinomial तो यहाँ पर देख लेते हैं कितने terms यूज हो रहे है minus, minus से पहले एक term, minus के बाद एक term 2 terms है, तो उसे simply क्या कहेंगे by, binomial ठीक है जी, अब यहाँ देखें plus से पहले एक term, plus के बाद एक term एक, दो, तीन तीन terms है तो हम इससे कहेंगे trinomial और single एक term है तो हम नहीं लिखना है यहाँ पर monomial ठीक है जी तो यह question number 3 था simply आपने one word answer देना है अब question number 4 में देखें find the degree of polynomial अब आपके सामने polynomial expressions लिखे जाएंगी polynomials लिखे जाएंगे और उसकी degrees पूछी जाएंगी degrees के मतलब होता है power, highest power क्या है तो अब आपके पास expression दी हुई है, तो simply आपका इसका तरीका क्या है कि आपने expression में देखना है कौन सा variable कौन सी term कौन सी term के पास highest power है अब यहाँ पर x की power है जब power कुछ नजब ना आ रही हो तो उसका मतलब power 1 है और इसके साथ जो अगली term है उसमें variable 2 है तो इसका मतलब variable highest है इस से, x से और इस variable में simply degree कितनी है 2 है power कितनी है 2 है तो आपने लिखना है second degree simple लिखना है second degree polynome easy आपने लिखा second degree अब second वाले question में देखें second वाले question में देखें कि highest power आपको कहा नजब आ रही है highest power x की power 4 है और x की power इस से कम कोई नहीं नजब आ रही y की power 1 भी है 2 भी है 3 भी है लेकिन सबसे highest power जो नजब आ रही है वो x वाली term में आ रही है जिसके साथ y भी लगा हुआ है अब यहाँ पर आपने एक गोड करना है कि simply x की power नहीं लिखनी x की power को देख के नहीं लिखने आपने जो पूरी term है x के साथ y भी लगा हुआ है इसकी जो degree है वो 4 है और इसका degree क्या है 1 है तो 4 प्लस 1 कितने हो गए 5 तो आपने simply लिखने है 5th degree 5th degree पॉलिट होगे ठीक है जी अब last question देख लेते है last question में क्या है कि भी देखें यह जो radical अप्लाय हो रहे है इसकी के साथ साथ इसकी power भी है अब आपको पता है कि cube root से cube cancel हो जाएगा यह simply cancel हो गया अब अंदर में जो expression है वो है a square minus b तो highest power a के साथ है यानि कि power 2 है हम simply लिखेंगे कि second degree इसमें कोई 2 राए हीगे जी तो यह mcqs's base question थे exercise number 4.1 के बस simply exercise number 4.1 में यही 4 question है और इस से related आप question अपनी book के practice कर सकते है अगर इसमें कोई मसला आता है तो आप comment section में पूच सकते है देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया अलाफिस